नमस्कार दोस्तों, आज हमने चावल के पापड़ तैयार किए हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुए हैं। तो दोस्तों, ऐसे चावल के पापड़ अगर आपको भी बनाने हैं तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ। और चलिए बनाते हैं चावल के पापड़। चावल के पापड़ को बनाने के लिए हमने एक कटोरी ले लिया है चावल का आटा। इसी के साथ इसमें जो मसाले जाएंगे उसको हमने ले लिया है। तो हमने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले लिया है। इसी के साथ ही हमने आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच हमने लाल मिर्ची पाउडर लिया है। अब हमने एक बड़ा पतीला ले लिया है। इसी में ही हम सबसे पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमने एक कटोरी चावल का आटा लिया था, तो उसे हम डाल देंगे भगोने के अंदर। अब इसी कटोरी से हम 10 कटोरी डालेंगे पानी। तो नाप का परफेक्टली ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैं जो मेजरमेंट बना रही हूँ उससे आपका चावल का पापड़ बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। तो अब हमें 10 कटोरी इसमें पानी डालना है। तो आप कप, कटोरी या गिलास जिससे भी चावल का आटा ले रहे हो उसी से ही आप 10 कटोरी या 10 गिलास या 10 कप पानी इसके अंदर डालिए। तो ये हमने 10 कटोरी पानी पूरा डाल दिया है। तब अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है अपने आटे को पानी के अंदर, ताकि बिल्कुल भी इसमें लम्स ना रहें। हम इसीलिए इसे गैस से नीचे ही मिला रहे हैं, क्योंकि गैस पे रखने के बाद बहुत ही जल्दी से इसमें लम्स पड़ने लगेगा। तो ये हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो चलिए अब इसे गैस पे रखते हैं पकने के लिए। गैस का फ्लेम हमें धीमा ही रखना है। धीमी आंच पे ही हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही जल्दी से इसमें गाढ़ापन आ गया है और साथ ही में इसमें बहुत ही अच्छा सा उबाल भी आने लग गया है। तब हम अपने गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम अच्छे से पकाएंगे और इसे लगातार चलाते भी रहेंगे। जब उबाल बहुत ही अच्छा आने लगे इसमें तो हमें 10 मिनट और पकाना है। 10 मिनट में ये हमारा चावल का पापड़ बनने के लिए तैयार हो जाएगा। तो इसे पकते हुए 10 मिनट और हो चुके हैं। तो कुल 15 से 16 मिनट हमने पका लिया और काफ़ी अच्छा सा गाढ़ापन भी आ गया है। तो कलची के पीछे इस तरीके से चेक कर लेंगे तो आप देख सकते हैं जो है कि निशान बहुत ही अच्छे से परफेक्ट बन रहा है। बहुत ही अच्छा सा गाढ़ापन आ चुका है। तो ये रेडी हो चुका है। तो हम डाल देते हैं इसमें मसाले जो कि हमने रखे थे। तो इन सभी चीज़ों को डालने के बाद बहुत ही अच्छे से हम इनमें मिक्स कर लेंगे और साथ ही गैस को भी हम बंद कर देंगे। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद हम एक बड़ा चम्मच इसमें डाल रहे हैं वेजिटेबल ऑयल और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे कुछ देर ठंडा होने देते हैं। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम इसको फैलाने की तैयारी कर लेते हैं। हमने छत पे ही एक पन्नी फैला दी है इसको फैलाने के लिए। आप देख सकते हैं पहले से इसमें कितना अच्छा गाढ़ापन आ गया है और ये ठंडा भी हो गया है। तो कलची की सहायता से इस तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसे फैलाते रहेंगे।
तो आपको अपने पापड़ को छोटा रखना है या बड़ा रखना है, उस हिसाब से इसे छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो ये हमने सभी पापड़ को लगभग बना दिया है। तो आप देख सकते हैं हमने कि एक कटोरी चावल के आटे में कितने सारे पापड़ हमने बना लिए हैं। तो जब ये सूख जाएँगे तो मैं आपको दिखाऊँगी कि ये कैसे बने हैं। तो ये देख सकते हैं हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे से सूख चुके हैं। ये दो दिन में ही बहुत ही बढ़िया सूख के तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं इसकी शाइनिंग कितनी अच्छी आ रही है। तो ये पापड़ हमारे बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो गए हैं सिर्फ एक कटोरी चावल के आटे में। तो चलिए इसे अब फ्राई करते हैं। तो दूसरी तरफ हमने गैस पे वेजिटेबल ऑयल गर्म होने के लिए रखा था। हमारा ऑयल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब इसे हम फ्राई होने के लिए डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पापड़ कितनी जल्दी बनके रेडी हो गए हैं। तो इसी तरीके से हम और छान के देखते हैं। ये आप देखिए कि हमारे पापड़ बिल्कुल मार्केट जैसे ही बनके तैयार हुए हैं। तो दोस्तों गर्मा गर्म छानने के बाद हम कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो पापड़ को फ्राई करने के बाद हमने कर ली है इनकी प्लेटिंग। तो गर्मा गर्म ही इसे खाने के लिए सर्व करिए। चाय के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी करिए, बेल बटन को दबाइए ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।